दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT 2022। इसके अलावा अगर बात की जाए और भी तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट को लेकर, तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से मिलती रहे। नोटिफिकेशन दबाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे बेल आइकन को दबाने के बाद। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ जो कि संबंधित है TGT PGT 2022 की EXAM DATE के लिए। पिछले चार से पाँच दिनों से अभ्यर्थियों के माध्यम से उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सामने धरना प्रदर्शन दिया जा रहा है। अभ्यर्थियों की मांग है कि TGT PGT 2022 की परीक्षा की तारीख को घोषित किया जाए, तो वहीं दूसरी तरफ पदों की संख्या को बढ़ा दिया जाए। TGT PGT के अंदर पदों की संख्या आप जानते हैं चार हज़ार एक सौ तिरसठ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कम है, क्योंकि तेरह हज़ार तेरह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने इस भर्ती के लिए आवेदन किया है। उसी के संबंध में कल की तारीख में छात्रों के माध्यम से एक पोस्ट कार्ड अभियान शुरू किया गया, जो कि सीएम योगी को भेजे जाने का प्रयास है। तो वहीं दूसरी तरफ प्रतियोगी मोर्चा के बैनर तले अभ्यर्थियों के माध्यम से कल भी ये धरना प्रदर्शन जारी रहा और आज भी ये धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की, माफ़ कीजिए, TGT PGT 2022 की परीक्षा की तारीखें घोषित करने के लिए। उसी के संबंध में यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि शिक्षक भर्ती के अंदर पद बढ़ाने की अनशन जारी। सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों की अगर बात की जाए, प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी 2022 में पदों की संख्या बढ़ाने के लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के बाहर छात्रों के माध्यम से अनशन शुक्रवार को भी जारी रहा। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान के नेतृत्व में अभ्यर्थियों के माध्यम से धरना प्रदर्शन लगातार जारी है। कल की तारीख में छात्रों के माध्यम से, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि मुख्यमंत्री को पोस्ट कार्ड भेजे जाने को लेकर भी यहाँ से बात की गई, भेजकर पद बढ़ाने की मांग की। वहीं दूसरी तरफ प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधि मंडल के माध्यम से भी दूसरे दिन धरना प्रदर्शन जारी रहा। दो अलग अलग धरना प्रदर्शन जारी हैं, मुद्दा एक ही है, TGT PGT 2022 की परीक्षा की तारीखों को घोषित करना और साथ ही यहाँ पे पदों की संख्या बढ़ाने को लेकर। अब देखना ये होगा कि चयन बोर्ड इसके बारे में क्या करता है। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है 21 से 28 तक परीक्षा के बारे में, माध्यमिक शिक्षा परिषद के माध्यम से इसको लेकर जानकारी जारी कर दी गई है। जैसा कि आप सभी को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, माध्यमिक शिक्षा परिषद के माध्यम से ऑथेंटिक जानकारी इसको लेकर आदेश भी जारी उन्होंने कर दिया है, जिसके बारे में लिखा हुआ है कि यूपी बोर्ड इंटरमीडिएट की जो प्रायोगिक परीक्षाएं देखने के लिए मिलेंगी वो 21 जनवरी से लेकर 28 जनवरी 2023 तक देखने के लिए मिलने वाली, जिसके बारे में डिटेल में जानकारी यहाँ पर दी गई है। इसके अलावा 16 से लेकर 20 जनवरी तक प्री बोर्ड परीक्षाएँ भी देखने के लिए मिलेंगी, जिसके संबंध में आदेश पहले ही जारी कर दिया गया है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर आवेदन प्रक्रिया शुरू होने के संबंध में। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले चार सालों से बहुत सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिली हैं। 2018 के अंदर 5 दिसंबर 2018 के अंदर लास्ट बार प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन निकाला गया था। उसके बाद ये भर्ती काफ़ी लंबे समय तक लटकी भी रही, जैसे कि 2019 के अंदर परीक्षा हुई 6 जनवरी को, और उसके बाद में मामला थोड़े लंबे समय तक लटक गया कट ऑफ के विवाद के चलते। लेकिन अंत में कट ऑफ को लेकर सरकार की जीत हुई। सरकार ने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को दो चरणों में पूरा किया, इकतीस हज़ार प्लस छत्तीस हज़ार पदों पर। बाद में आप सभी जानते हैं कि इसके अंदर थर्ड काउंसलिंग से जो सीटें खाली रह गई थी, लगभग 6000 सीटों के लिए सरकार के माध्यम से एक बार फिर से काउंसलिंग करवाई गई, जो कि लगभग 6000 के समथिंग सीटें थी। तो पहले जो आप सभी के सामने जितना भी पदों की संख्या थी वो थर्ड काउंसलिंग के अंदर भर गई। अब हो सकता है कि थोड़े बहुत पद खाली रह गए हों, जैसे कि 150 या 200 250, इससे ज़्यादा होने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि तीन बार काउंसलिंग होने के बाद में पद बचते नहीं हैं। उसके बाद में आप सभी को देखने के लिए मिला, पिछले साल जब दिसंबर में चुनाव चल रहे थे तो सरकार राजनीतिक दबाव में आते हुए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर 6,800 का घोटाला स्वीकार कर लिया। आज तक 6,800 को नौकरी नहीं मिली है और ये मामला कोर्ट में लगा हुआ है। अब इस कोर्ट के मामले से पहले हाल ही में एक सुनवाई देखने के लिए मिली थी मिली थी जहां पे ऑर्डर को रिजर्व कर लिया गया था। कुछ ही दिनों के अंदर ऑर्डर सुनाया भी जाएगा, लेकिन कल की तारीख में सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी के माध्यम से एक लेटर जारी किया गया, जिसके अंदर पीएनपी के माध्यम से आवेदन प्रक्रिया संबंधित जानकारी दी गई। 10 जनवरी से इसके जो आवेदन है वो शुरू होंगे। ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तारीख देखने के लिए मिलेगी वो 19 जनवरी 2023 देखने के लिए मिलेगी। अब इसको लेकर बहुत सारे छात्रों के मन में सवाल हैं और उन सभी सवालों के जवाब मैं आपको देने वाला हूं। पहला सवाल छात्रों के मन में ये था कि इसकी जो वेबसाइट है वो कहाँ देखने के लिए मिलेगी। हालांकि कल देर रात को जब मैंने वीडियो बनाया था तो उसमें आपको दिखाया था कि इससे संबंधित जो आवेदन आपको करने होंगे वो U P D L dot G O V dot in पर जाकर आप सभी कर सकते हैं। चूँकि अभी आवेदन शुरू नहीं हुए हैं तो आप सभी वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको देखने के लिए ना मिले, लेकिन 10 जनवरी के बाद दोपहर 12 बजे के बाद में इसके जो आवेदन है वो शुरू होंगे। एक सवाल ये भी था कि इसके अंदर कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, तो जैसा कि यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक नंबर से फेल अभ्यर्थियों से मांगे गए हैं आवेदन। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी मामला आपको समझना पड़ेगा कि एक नंबर से फेल होने वाले अभ्यर्थी तो बहुत होंगे, है ना। तो यहाँ पे एक नंबर से वो फेल होने वाले अभ्यर्थी जो कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के उत्तर कुंजी की याचिका के अंदर याची बने थे या फिर उन्होंने याचिका दाखिल की थी। ध्यान से समझिएगा, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में या तो वो याची थे या फिर याचिका उन्होंने दाखिल की थी। ऐसे अभ्यर्थी जो ना ना तो याची थे और ना ही याचिका दाखिल की थी, भले ही वो एक नंबर से फेल हो रहे होंगे लेकिन उनको ये एक नंबर नहीं दिया जाएगा। लिखा हुआ है कि परिषदीय उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक नंबर से चयन सूची से बाहर होने वाले अभ्यर्थियों के लिए राहत भरी खबर देखने के लिए मिल रही है। काफ़ी संघर्ष के बाद में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने ऐसे अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे जो याचिकाकर्ता हैं या फिर इसके अलावा 25 अगस्त 2021 के पहले हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी या फिर अपील दाखिल की थी। ये अभ्यर्थी 10 जनवरी से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से शुक्रवार को जारी विज्ञप्ति के मुताबिक संबंधित याचीगण अपीलकर्ता उक्त वेबसाइट पर सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 के लिए निर्गत रजिस्ट्रेशन अनुक्रमांक अंकित करते हुए ऑनलाइन आवेदन प्रत्यावेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। ऑनलाइन प्रत्यावेदन में आवेदनकर्ता को याचिका का, इसके अलावा अपीलकर्ता की संख्या, इसके अलावा जो तारीख है वो यहाँ पर देनी होगी। साथ ही इसके अलावा नाम, याचिका नाम, क्रम अंकित, इसके अलावा और भी तमाम जानकारी उनको ऑनलाइन आवेदन पूरित करते समय देनी पड़ेगी। तो इसको लेकर जो आवेदन वो आप जानते हैं, ये आपको देखने के लिए मिलेंगे 10 तारीख से। पिछले अगर बात की जाए 4 साल पहले 6 जनवरी 2019 को इसकी परीक्षा करवाई गई थी, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती। उसके बाद में कट ऑफ के अंक के विवाद को लेकर भर्ती फंसी। फिर उसके बाद में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिला उत्तर कुंजी का मामला। 4 साल की लंबी लड़ाई लड़ने के बाद में छात्रों को जीत मिली। तो ये मैंने आपको स्पष्ट कर दिया कि कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं। बात कर लेते हैं कुछ और भर्तियों के बारे में जो कि संबंधित है तीन भर्तियों से संबंधित विज्ञापन को लेकर, जिसकी जानकारी आप सभी को जॉब अलर्ट पेज पे देखने के लिए मिलेगी, जहां पे तीन अलग-अलग छोटी-छोटी भर्तियां देखने के लिए मिलती हैं। 91 पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। यहाँ पे उसकी डिटेल लिखी हुई है, आप इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं और यहाँ पे वेबसाइट नीचे लिखी हुई है। इसके अलावा दूसरी आप सभी को देखने के लिए मिलती है दिल्ली यूनिवर्सिटी के माध्यम से 88 पद आपको देखने के लिए मिलते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर की ये भर्ती है। पॉज करके चाहे तो आप पढ़ सकते हैं। नीचे वेबसाइट है जिस पर जाकर आप सभी आवेदन वगैरह संबंधित जानकारियाँ ले सकते हैं। एक और जानकारी देखने के लिए मिलती है जो कि संबंधित है 277 पदों के लिए। इसके बारे में भी सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा। वीडियो को पॉज करें और इसके बारे में जानकारी को पढ़ लें और साथ ही नीचे लिखी हुई वेबसाइट के माध्यम से आप इसके लिए ज़्यादा जानकारी भी ले सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.